प्रदेश में उपचुनाव की तारीखों का भले ही ऐलान नहीं हुआ है, लेकिन राजनीतिक हलचलें करवट बदलना शुरू कर दी हैं। BJP, सपा और कांग्रेस ने तो कमर भी कस ली है। सपा और कांग्रेस पार्टियां भले ही जीत का जाल बिछा रही हों, लेकिन BJP कमबैक का प्लान बना रही है, क्योंकि उपचुनाव के नतीजे ही बताएंगे कि प्रदेशवासियों का मूड क्या है। लिहाजा सीएम ने प्रभारी मंत्रियों के कंधे पर सारी जिम्मेदारी डाल दी है और साफ साफ संकेत दे दिया है कि बंद और दबी फाइलों को निकालें और जन जन तक योजनाओं की जानकारी और मिलने वाले लाभ को पहुंचाएं।
प्रत्याशी कौन है ये इम्पोर्टेंट नहीं है, इम्पोर्टेंट ये है कि यहाँ का चुनाव हमारा कार्यकर्ता और हमारा प्रत्याशी जो चुनाव चिन्ह है कमल का फूल, वो चुनाव लड़ता है और वही इस समय मैदान में है। और हम समझते हैं कि पिछले सारे रिकॉर्ड टूटेंगे इस चुनाव में।
8 सीटों पर होने वाले उपचुनाव को लेकर विपक्ष भी किसी तरह से ढील या फिर सरकार को वॉकओवर देने के मूड में नहीं है। यही कारण है कि समाजवादी पार्टी लगातार सरकार की घेराबंदी कर रही है। जन मुद्दों को लेकर सदन और सड़क पर संग्राम छिड़ी हुई है।
कि UTTAR PRADESH की जनता ने उनके खिलाफ मन बना लिया है। समाजवादी पार्टी बड़ी मजबूती से चुनाव में उतर रही है और जीत के आने वाली है, क्योंकि जनता ने पूरा प्यार, पूरा समर्थन दे दिया है और भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ जनता का निर्णय हो चुका है।
कांग्रेस भी कुछ कम एक्टिव नहीं है। सरकार के दांवों पर सीधा हमलावर होते हुए ये साबित हो रहा है कि उपचुनाव क्या 2022 का रण भी काफी मुश्किल होने वाला है।